नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल navneet talks में। बच्चों, आज हम देखेंगे कक्षा दसवीं की हिंदी की Course B की पाठ्यपुस्तक जिसका नाम है स्पर्श भाग दो, और इस पुस्तक का तीसरा पाठ है जिसका शीर्षक है तताँरा वामीरो कथा। मेरे पहले की वीडियो में आप लोगों ने इस पाठ का Flow Chart एक्सप्लेनेशन ज़रूर देखा होगा। आज हम इसी पाठ से संबंधित प्रश्न और उत्तर देखेंगे। इस साल भी तीनों ही सेट में इस पाठ से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे और साथ ही साथ पूर्व वर्षों में जो प्रश्न इस पाठ से पूछे गए हैं वो भी इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहला प्रश्न है, ये प्रश्न इस बार की अर्थात 2022-23 की बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। प्रश्न कुछ इस तरह से है, तताँरा वामीरो की मृत्यु कैसे हुई और उनकी मृत्यु से निकोबार में क्या परिवर्तन आया, अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर है, तताँरा की तलवार से जब धरती दो टुकड़ों में बट गई तब तताँरा धरती के दूसरे हिस्से में रह गया जो समुद्र में धंस गया था। समुद्र की लहरें तताँरा को न जाने बहाकर कहाँ ले गईं। वामीरो तताँरा को खोजते खोजते उसी जगह आ बैठती थी जहाँ से तताँरा अलग हुआ था। वामीरो परिवार से अलग हो गई और उसने खाना पीना भी छोड़ दिया। बाद में वामीरो का भी कोई सुराग नहीं मिल सका। लोगों ने वामीरो को भी मृत मान लिया। तताँरा और वामीरो की मृत्यु के बाद निकोबार में एक सदियों पुरानी परंपरा का अंत कर दिया गया। इस परंपरा के अनुसार अलग-अलग गांव के युवक और युवतियों के बीच किसी भी तरह का वैवाहिक संबंध संभव नहीं था। तताँरा और वामीरो एक दूसरे से प्रेम करते थे और विवाह करना चाहते थे। इसी परंपरा के कारण लोगों ने उनका विरोध किया और अंत में दोनों ने मृत्यु को गले लगा लिया। तताँरा वामीरो के इस बलिदान के बाद निकोबारियों का दृष्टिकोण बदल गया और युगों युगों से चली आ रही यह परंपरा खत्म हो गई। इसी साल दूसरे सेट में भी तताँरा वामीरो से संबंधित प्रश्न पूछा गया था। तो आइए देखते हैं दूसरा कौन सा प्रश्न है। तताँरा वामीरो कथा का नायक अपने क्रोध का शमन करने के लिए तलवार को धरती में घोंप उसे दूर तक ले जाता है। आप अपने निजी जीवन में क्रोध का शमन करने के लिए क्या-क्या करते हैं? उत्तर है, तताँरा वामीरो पाठ में नायक अर्थात तताँरा लोगों द्वारा अपमानित किए जाने पर क्रोध से भर गया। अपने क्रोध को खत्म करने के लिए उसने अपने लकड़ी की तलवार को जमीन में गाड़ दिया और अपनी तरफ खींचता हुआ दूर तक ले गया। हम सब भी अपने निजी जीवन में प्रतिकूल परिस्थितियों में कभी न कभी क्रोध अवश्य करते हैं। मैं अपने क्रोध का शमन करने के लिए निम्नलिखित बातों का पालन करता हूँ। पहला है, शांत रहकर परिस्थिति को समझने का प्रयास करता हूँ और किसी भी तरह की टीका टिप्पणी से बचता हूँ। प्रतिकूल परिस्थिति में तुरंत अपनी प्रतिक्रिया नहीं देता और न ही अपशब्दों का प्रयोग करता हूँ। तीसरा, गुस्से को शांत करने के लिए या तो टहलता हूँ या संगीत सुनता हूँ। चौथा, उस घटना का जिक्र किसी से ना करते हुए स्वयं को शांत रखने का प्रयास करता हूँ। एक ही तरह के प्रश्न दो साल पूछे गए थे, एक तो 2019 में और दूसरा 2018 में।
तो ये दोनों एक ही जैसे प्रश्न हैं। तो आइए देखते हैं प्रश्न तीसरा, परंपराएं या मान्यताएं जब बंधन लगने लगें तो उनका टूट जाना ही क्यों अच्छा है? तताँरा वामीरो ने इसके लिए क्या त्याग किया? और जो दूसरा प्रश्न 2018 में पूछा गया था ये भी लगभग इसी तरह का है। रूढ़ियां कब बुराई का रूप धारण कर लेती हैं, उनसे छुटकारा कैसे पाया जा सकता है? तताँरा-वामीरो कथा पाठ के आधार पर लिखिए। इन दोनों ही प्रश्नों का एक जैसा ही उत्तर है। आइए देखते हैं। इस पाठ में निकोबार द्वीप की सदियों पुरानी परंपरा के बारे में बताया गया है, जिसके अनुसार दो अलग-अलग गांव के युवक युवतियों के बीच किसी भी तरह का वैवाहिक संबंध होना गांव की परंपरा के विरुद्ध था। वामीरो लपाती गांव की थी और तताँरा पासा गांव का रहने वाला था। दोनों एक दूसरे से प्रेम करते थे और विवाह करना चाहते थे, परंतु गांव वालों ने तताँरा और वामीरो के प्रेम का विरोध किया। परिणाम स्वरूप दोनों ने मृत्यु को गले लगा लिया। तताँरा और वामीरो के इस बलिदान के बाद वहां के गांव में सुखद परिवर्तन हुआ और सदियों पुरानी रूढ़ियां टूट गईं। निकोबारी इस घटना के बाद दूसरे गांव में भी आपसी वैवाहिक संबंध स्थापित करने लगे। यह सच ही कहा गया है कि जब परंपराएं या मान्यताएं बंधन लगने लगें तो उनका टूट जाना ही अच्छा और आवश्यक होता है। चौथा प्रश्न, ये प्रश्न 2014 में पूछा गया था। आइए देखते हैं। तताँरा-वामीरो कथा पाठ के आधार पर पशु पर्व का आयोजन क्यों और किस प्रकार किया गया था? उस दिन वहां क्या घटना घटी, लिखिए। उत्तर है, प्राचीन काल में मनोरंजन और शक्ति प्रदर्शन के लिए पशु पर्व का आयोजन किया जाता था। इसमें स्वस्थ पशुओं का प्रदर्शन तो होता ही था, साथ ही उनकी आपसी लड़ाई का भी आनंद लिया जाता था। पशुओं से युवकों की शक्ति परीक्षा जैसी प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया जाता था। यह पर्व वर्ष में केवल एक बार होता था। आसपास के गांव के लोग इसमें हिस्सा लेते थे। वहां नृत्य संगीत के साथ भोजन का भी आयोजन होता था। उस दिन पासा में पशु पर्व के दौरान वामीरो की मां ने तताँरा और वामीरो को साथ में देख लिया। वह क्रोध से भर उठी और उसने तताँरा को तरह-तरह से अपमानित किया। तताँरा इस अपमान को सह नहीं सका और क्रोध में ही उसने अपनी लकड़ी की तलवार निकालकर पूरी ताकत से धरती में घोंप दिया और अपनी तरफ खींचने लगा। देखते ही देखते धरती दो टुकड़ों में बट गई। निकोबारियों के अनुसार वही दो टुकड़े आज कार निकोबार और लिटिल अंडमान के नाम से जाने जाते हैं। पांचवा प्रश्न है, ये प्रश्न सीबीएसई बोर्ड परीक्षा में 2018 में पूछा गया था। आइए देखते हैं पांचवा प्रश्न, तताँरा का व्यक्तित्व कैसा था? उसके किन गुणों के कारण निकोबारी लोग उससे बेहद प्रेम करते थे? उत्तर है, तताँरा एक आकर्षक व्यक्तित्व का स्वामी था। वह एक नेक, मददगार, सुंदर एवं शक्तिशाली युवक था। वह सदैव दूसरों की मदद करने के लिए तत्पर रहता था। अपने गांव के लोगों के साथ-साथ दूसरे गांव के लोगों की सेवा करना भी वह अपना परम कर्तव्य समझता था। निकोबार के लोग तताँरा से प्रेम करते थे, सभी उसका आदर करते थे। आसपास के गांव में भी पर्व त्योहारों के समय उसे विशेष रूप से आमंत्रित किया जाता था। उसके आत्मीय स्वभाव के कारण लोग उसके करीब रहना चाहते थे। अगला प्रश्न है, प्रश्न छठवां, यहाँ पर एक ही तरह का प्रश्न जो है वो दो अलग-अलग वर्षों में 2012 और 2013 में थोड़ा सा अलग करके पूछा गया है। तो आइए देखते हैं, लोग ऐसा क्यों मानते हैं कि तताँरा की तलवार में अद्भुत शक्ति है? तताँरा-वामीरो कथा पाठ के आधार पर क्या आप भी ऐसा मानते हैं? लिखिए। इसी तरह का प्रश्न जो 2013 में पूछा गया था वो कुछ इस तरह से है, तताँरा की तलवार किस चीज़ की बनी थी? लोगों की उस तलवार के बारे में क्या धारणा थी? पाठ के आधार पर लिखिए। दोनों ही प्रश्नों का लगभग एक जैसा उत्तर होगा। आइए देखते हैं। उत्तर है, तताँरा पारंपरिक पोशाक में ही रहता था और उसकी कमर में सदैव एक लकड़ी की तलवार लटकी रहती थी। उस लकड़ी की तलवार के बारे में लोगों की धारणा थी कि उस तलवार में अद्भुत दैवीय शक्ति है। वह लकड़ी की तलवार सभी के लिए एक विलक्षण रहस्य थी। तताँरा कभी भी अपनी तलवार को स्वयं से अलग नहीं करता था और न ही कभी उसने उस तलवार का प्रयोग किसी के सामने किया था। तताँरा के साहसिक कारनामों के कारण लोगों का मानना था कि उस तलवार में अद्भुत शक्ति है। मेरे विचार से भी तताँरा की लकड़ी की तलवार में सचमुच अद्भुत शक्ति थी, क्योंकि उसी तलवार से उस द्वीप के दो टुकड़े हो गए थे। आखिरी प्रश्न है प्रश्न सात, जो कि सीबीएसई में 2012 में पूछा गया था। आइए देखते हैं प्रश्न, तताँरा-वामीरो प्रेम कथा ने निकोबारियों के दृष्टिकोण को बदल दिया। पाठ के आधार पर इस कथन की सत्यता को सिद्ध कीजिए। उत्तर है, तताँरा-वामीरो प्रेम कथा ने निकोबारियों के दृष्टिकोण को पूरी तरह से बदल दिया था। तताँरा और वामीरो एक दूसरे से बहुत प्रेम करते थे, मगर गांव की पुरानी परंपरा के अनुसार विवाह नहीं कर सकते थे, क्योंकि दोनों अलग-अलग गांव के थे। अंत में तताँरा और वामीरो ने अपने जीवन का बलिदान देकर इस परंपरा को बदल दिया। तताँरा और वामीरो की प्रेम कथा ने निकोबारियों के दृष्टिकोण को पूरी तरह से बदल दिया। युगों युगों से चली आ रही परंपरा को खत्म कर दिया गया। अब अलग-अलग गांव के होने पर भी वैवाहिक संबंध बनाए जाने लगे। निकोबारियों के जीवन में यह बदलाव तताँरा और वामीरो के बलिदान के बाद ही आया। तो इस तरह से तताँरा-वामीरो कथा जो है ये एक ऐसा पाठ है जिससे हर वर्ष प्रश्न पूछे जाते हैं और ये सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जो हैं इन्हीं में थोड़ा बहुत बदलाव करके हर साल परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। तो मुझे आशा है इन सारे प्रश्नों का और साथ ही साथ जो उत्तर लिखे गए हैं इनका आप पूरा लाभ उठाएंगे। तो मिलते हैं फिर एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।